धमधा में एक हत्याकांड का मामला सामने आया है, जहाँ बोलेरो सवार दो आरोपियों ने रॉन्ग साइड लेकर एक ट्रक को ठोकर मारी, जिस, जिसका नुकसान देखने ट्रक से उतरे हेल्पर को भी आरोपियों ने अपनी गाड़ी से कुचलकर फरार हो गए। वहीं हेल्पर की मौके पर ही मौत हो गई।
durg जिले के धमधा में एक दर्दनाक हत्याकांड का मामला सामने आया है, जिसमें बोलेरो सवार दो आरोपियों ने एक ट्रक हेल्पर को रौंद कर फरार हुए, जिसके चलते इस घटना में हेल्पर की मौत हो गई। गौरतलब है कि रॉन्ग साइड से वाहन चलाकर बोलेरो सवार आरोपियों ने पहले खड़ी ट्रक को ठोकर मारी, जिसके बाद ट्रक को हुए नुकसान को देखने उतरे हेल्पर गणेश दुबे को बुरी तरह से कुचलते हुए मौत के घाट उतार दोनों आरोपी मौके से फरार हो गए, जिसके बाद ट्रक चालक ने पुलिस के पास पहुंचकर शिकायत की और दोनों आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। गौरतलब है कि मिली जानकारी के अनुसार महाराष्ट्र निवासी बलकार सिंह झारखंड नागपुर ट्रांसपोर्ट कंपनी के ट्रक चलाता है। वहीं हेल्पर गणेश दुबे के साथ करीब पंद्रह दिन पहले नागपुर में पाउडर लोड कर रात में दुर्गापुर पश्चिम बंगाल गया था, जिसके बाद 14 मार्च को नागपुर के लिए निकला था, जहां वे लोग durg जिले के धमधा के ठेलका ढाबे के पास सामने से आ रही बोलेरो कार ने रॉन्ग साइड से आकर ट्रक को ठोकर मार दी। ठोकर लगने के बाद हेल्पर गणेश दुबे ट्रक से नीचे उतरा और गाड़ी को देखते हुए नुकसान के लिए आरोपियों से बात की। इस पर आरोपी आक्रोशित हो गए और पहले अपनी गाड़ी को रिवर्स किया, उसके बाद तेजी से आगे बढ़ते हुए हेल्पर को कुचल दिया, जिससे हेल्पर की मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद सक्रिय हुई पुलिस ने दोनों आरोपी विवेक कुमार जंघेल और जसवंत जंघेल को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
आज से दो दिन पहले देर रात की घटना थी। धमधा में एक छोटे वाहन, चार पहिया वाहन में करीब दो लड़के थे, वो दारू पी के कहीं से आ रहे थे। पहले तो उन्होंने ट्रक वालों को देखा तो वो रॉन्ग साइड ले जाके गाड़ी को तेज़ स्पीड में ट्रक वालों की तरफ बढ़ाया। ट्रक वाले ने जब देखा कि शायद कुछ गड़बड़ है तो उसने ट्रक खड़ी कर दी, तो जाके ट्रक को ठोक दिया। ठोकने के बाद ट्रक का हेल्पर जब उतर पूछने उतरा कि क्या हुआ, क्यों कर रहे हो, तो उस हेल्पर के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी, जिसके कारण हेल्पर की तत्काल ही घटनास्थल पर मृत्यु हो गई थी। पूरी रात करीब बारह एक बजे की यह घटना थी। फिर पुलिस को तत्काल जैसे ही सूचना मिली, पुलिस ने उस गाड़ी और घटना करने के बाद फिर वो अपनी गाड़ी भगाकर वहाँ से निकल भी गए। पुलिस ने फिर रात भर वो घेराबंदी की, गाड़ी के बारे में पता लगाया और दूसरे दिन करीब 11-12 बजे के आसपास वो गाड़ी मिली और शाम को 4-5 बजे तक फिर वो दोनों आरोपी जो गाड़ी में थे उनकी शिनाख्तगी हो सकी और उन दोनों को भी हमने शाम तक अरेस्ट किया। पूछताछ करने पे दोनों में से जो गाड़ी ड्राइवर था उसने घटना करना नशे की हालत में स्वीकार किया और जो उसके साथ फ्रेंड था उसका नाम भी उसने अपने कबूलनामा में लिया। दोनों उसके कबूलनामे के आधार पर दोनों की गिरफ्तारी हुई और फिर उसको अभी कल की डेट में जेल दाखिल किया गया।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.